नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में डिस्कस करते हैं कि ऐसे टॉपिक को जिसको indian economy के टर्म्स में डिस्कस किया जाना तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, लेकिन एक बोगस मुद्दे की वजह से और कुछ मीडिया हाउसेस की वजह से इस मुद्दे को डिस्कस नहीं किया गया। अब बोगस मुद्दे की बात निकल ही गई है तो ये बात बहुत दूर तलक जाएगी। 24 मई 2023 को congress ने नई संसद के इनॉग्रेशन सेरेमनी जो कि 28 मई 2023 को होने वाला था, उसको बॉयकॉट करने का ऐलान किया और congress के अलावा 19 अपोजिशन पार्टीज़ ने congress का समर्थन दिया इस बॉयकॉट में। और इस बॉयकॉट का रीज़न ये बताया गया क्योंकि नई संसद देश के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण बिल्डिंग है, तो इसका इनॉग्रेशन कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट पे बैठे प्रेसिडेंट मुर्मू के द्वारा किया जाना चाहिए था। दोस्तों, मैं आपको congress की हिपोक्रेसी समझाने के लिए एक दशक पीछे लेकर जाना चाहता हूँ। मार्च 2010 में तमिलनाडु स्टेट असेंबली कॉम्प्लेक्स को जब इनॉग्रेशन किया गया तब सोनिया गांधी जी वहाँ पे मौजूद थी, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट पे बैठे हुए स्टेट के गवर्नर को नहीं बुलाया गया था। और इसी के अगले साल दिसंबर 2011 में मणिपुर स्टेट असेंबली का इनॉग्रेशन किया गया प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह जी और सोनिया गांधी जी के द्वारा, विदाउट इनवाइटिंग कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट पे बैठे हुए honourable governor of that state. चलिए दोस्तों, अब हम आ जाते हैं अपने असली मुद्दे पर। 19 मई 2023 को Reserve Bank of India ने अनाउंस किया withdrawal of rupees 2000 currency notes from circulation और इसके पीछे की वजह बताई क्लीन नोट पॉलिसी। आइए देखते हैं क्या है क्लीन नोट पॉलिसी। ये पॉलिसी फोकस करती है providing people new notes with enhanced security features and withdrawal of old notes. दोस्तों, RBI के इस सडन अनाउंसमेंट के साथ में बहुत सारे सवाल पैदा होते हैं। हालांकि ये बात अलग है कि नरेंद्र मोदी जी जब से प्रधानमंत्री बने हैं, देश को ऐसे ही सडन अनाउंसमेंट की आदत पड़ चुकी है, जैसे कि 8 नवंबर 2016 को demonetisation का अनाउंसमेंट और उसके बाद में जो हालत हम लोगों की हुई थी वो तो आप सब जानते ही हैं।
इस इलाके की अगर बात करें तो तमाम जो लेबर क्लास है वो यहाँ काम करती है और लोग सुबह से ही लाइनों में आगे खड़े जाते हैं। लोगों से बात करते हैं कि इतनी ठंड में भी लोग यहाँ खड़े हैं। ये बताइए कि ठंड बढ़ गई है, बावजूद इसका आपको लाइनों में खड़ा होना पड़ रहा है।
बड़े बता रहे हो करे।
चलिए, ये शायद सुनते नहीं है।
बहरहाल हम फिर से अपने सवालों पे आ जाते हैं। पहला सवाल ये, जब RBI को ये नोट छः सालों बाद फिर से विड्रॉल करना था circulation से, तो इस नोट का इंट्रोडक्शन ही क्यों किया गया? और अगर ये स्टेप्स RBI के द्वारा प्लान्ड नहीं थे तो देश की economy और देश किस तरफ अग्रसर है, ये भी एक बड़ा सवाल है। दोस्तों, इस सवाल का जवाब कुछ यूँ समझा जा सकता है कि demonetisation के बाद में 500 और 1000 की करेंसी नोट्स का legal tender कैंसिल कर दिया गया था और ये 500 और 1000 करेंसी नोट्स circulation के अंदर 85% कॉन्स्टिट्यूट करते थे। जब 85% नोट्स फिर से विड्रॉल कर लिए गए थे और जब इतने मेजर हिस्से को circulation से विड्रॉ करने का फैसला लिया गया था तो RBI ने 500 के नए नोट्स की प्रिंटिंग भी स्टार्ट कर दी थी। लेकिन उस समय देश में 500 के नए नोट को छापने की इतनी तादाद में क्षमता नहीं थी, इसलिए उस शॉर्टेज को फिल करने के लिए रुपीज़ टू थाउजेंड का नया नोट इंट्रोड्यूस किया गया था। दोस्तों, अब बात करते हैं दूसरे सवाल की, withdrawal of rupees two thousand currency note from circulation का इम्प्लीकेशन क्या आएगा इंडिया के ऊपर।
पहला इम्पैक्ट जो देखा जा सकता है वो होगा slow down in economic growth in short term, क्योंकि भारत का मेजर लेबर फोर्स आज भी अनऑर्गेनाइज सेक्टर्स में ही काम करता है और ये सेक्टर कैश ट्रांजैक्शंस के ऊपर बहुत ज़्यादा डिपेंड करते हैं। दूसरा इम्पैक्ट जो देखा जा सकता है वो रहेगा बैंकिंग सेक्टर के ऊपर, क्योंकि उनके ऊपर एक एक्स्ट्रा बर्डन आने वाला है एक्सचेंज और डिपॉजिट का। साथ ही अगर बात करें long term effect on banking sector, तो रुपीज़ टू थाउजेंड का circulation से बाहर आना रिडक्शन इन कैश की तरफ लेके जाता है और जो कि फर्दर मोर बैंकिंग सेक्टर की लिक्विडिटी को भी इंप्रूव करता है। और तीसरा इम्पैक्ट जो एज अ कंट्री इंडिया के ऊपर आएगा वो लॉन्ग टर्म में बेनिफिशियल रहेगा indian economy के लिए, क्योंकि RBI का ये स्टेप इंक्रीज करने वाला है लॉन्ग टर्म में transparency and efficiency in the economy. चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं कुछ interesting facts about Indian currency system. RBI act 1934 RBI को एम्पावर करता है to issue all bank notes except one rupee note. और इसी एक्ट का सेक्शन 22 RBI को सोल अथॉरिटी देता है to issue bank notes in India. और एक इंटरेस्टिंग फैक्ट, एक रुपये के नोट को कंसिडर किया जाता है एज अ कॉइन और इसीलिए RBI को ये अथॉरिटी नहीं दी गई है कि वो एक रुपये का नोट इशू कर सके। तो दोस्तों, ये वीडियो था रुपीज़ टू थाउजेंड करेंसी नोट्स के circulation से विड्रॉल का, और इस वीडियो में हम लोगों ने जानने की कोशिश करी RBI के रीज़न की, क्या है क्लीन नोट पॉलिसी, और इसके साथ ही हम लोगों ने डिटेल में बात करी इम्प्लीकेशन और इम्पैक्ट्स की जो कि इंडिया पे होने वाले हैं। दोस्तों, इस वीडियो में मैंने आप लोगों के लिए कुछ सवालों के जवाब दिए। अब इस वीडियो के अंत में मैं आप लोगों को एक सवाल के साथ छोड़ के जा रहा हूँ। आप लोग प्लीज़ कमेंट बॉक्स में अपना उत्तर लिखें। जैसा कि आप लोग सब जानते हैं, अगले छः महीने में पाँच बड़े राज्यों में स्टेट असेंबली इलेक्शंस होने वाले हैं और साथ ही 2024 में भी यूनियन में इलेक्शन होंगे। तो ऐसे में देश के सबसे बड़े नोट को circulation से विड्रॉ करने का डिसीजन लेना महज एक कोइंसिडेंस है या फिर एक पॉलिटिकल स्ट्रैटेजी है। दोस्तों, ऐसे ही नेशनल सिग्निफिकेंस के मुद्दों का न्यूट्रल और डिटेल्ड एनालिसिस देखने के लिए आप हम लोगों को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। हमारा नाम है Sawal Aur Samvaad.